केवल पत्तियों से ये आठ पौधे उगाकर आप अपने हजारों रुपए बचा सकते हो। नंबर एक, money plant. Money plant कम रोशनी में घर के अंदर उगाए जाने वाला एक बहुत ही खूबसूरत पौधा है। इस पौधे की एक पत्ती को यदि 25 से 30 दिनों के लिए पानी में रख दिया जाए तो उसमें से नई जड़ें निकलने लगती हैं। इस विधि से हम काफ़ी सारे नए पौधे बिल्कुल मुफ्त में तैयार कर सकते हैं। नंबर दो, snake plant. Snake plant की पत्ती काटकर अगर पानी या मिट्टी में लगा दी जाए तो 40 से 50 दिनों में उसके अंदर से नई जड़ें निकलने लगती हैं और एक नया पौधा तैयार हो जाता है। यह पौधा घर पर ज़रूर लगाना चाहिए क्योंकि यह पौधा सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देता है और हवा को भी तेज़ी से साफ करता है। नंबर तीन, पान। पान की एक साफ सुथरी और स्वस्थ पत्ती अगर कुछ दिनों के लिए पानी में रख दी जाए तो उसमें से नई जड़ें निकलने लगती हैं और एक नया पौधा तैयार हो जाता है। पान के पत्ते का सेवन करने से काफ़ी सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं। नंबर चार, rubber plant. Rubber plant का पौधा भी पत्ती से बड़ी आसानी से उग जाता है। कुछ दिनों के लिए रबर प्लांट की पत्ती को पानी में रखने से उसमें जड़ों का विकास होने लगता है और एक नया पौधा बनकर तैयार हो जाता है। नंबर पाँच, एग्लोनिमा। एग्लोनिमा कम रोशनी में उगने वाला एक बहुत ही खूबसूरत पौधा है जिसको घर के अंदर भी उगाया जा सकता है। इस पौधे की एक साफ और स्वस्थ पत्ती को काटकर मिट्टी या पानी में लगाने से एक नया पौधा बनाया जा सकता है। नंबर छह, जीजी प्लांट। जीजी प्लांट घर के अंदर उगने वाला एक शानदार पौधा है। इसकी खास बात है कि इसको बहुत ही कम पानी की जरूरत होती है। इस पौधे की एक पत्ती मिट्टी में लगाकर काफी सारे नए पौधे तैयार किए जा सकते हैं। नंबर सात, क्रोटॉन। अगर आपको क्रोटॉन प्लांट पसंद है तो आप इसके एक पौधे से काफी सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। क्रोटॉन की पत्ती कुछ दिनों के लिए पानी में रखने से उसमें नई जड़ें निकल आती हैं, जिसको मिट्टी में लगाकर नया पौधा तैयार किया जा सकता है। नंबर आठ, कैलेंचो। कैलेंचो एक ऐसा फूल वाला पौधा है जो कम रोशनी में बड़ी आसानी से उग जाता है। इस पौधे की एक पत्ती तोड़कर अगर मिट्टी में लगा दी जाए तो उससे बड़ी जल्दी एक नया पौधा बन जाता है।